हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? I hope सब अच्छे ही होंगे। आज हम बनाएँगे ब्रिटानिया केक। तो ब्रिटानिया केक के लिए हमें क्या क्या चाहिए? तो ये मैंने सवा कप मैदा लिया है, हाफ कप से भी कम मैंने घी लिया है, ये चेरी ली है, ये मैंने ड्राई ब्लूबेरी ली है, वन फोर्थ कप मैंने मिल्क पाउडर लिया है, one teaspoon baking powder, half teaspoon baking soda. और ये मैंने हाफ कप से भी कम जो घी लिया था, इसके अंदर मैं ऑयल डालूँगी, आधा घी आधा ऑयल। इससे क्या होगा, केक अपना बिल्कुल स्पॉन्जी बनेगा। और ये ऑयल अपना फॉर्चून वाला है, आप चाहे तो पूरा ऑयल या घी ले सकती हैं। तो अब इस बाउल के अंदर हम इसे डाल देंगे और हाफ कप ही मैंने पीसी हुई चीनी ली है। अब हम मिक्सर की हेल्प से इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसी के अंदर मैं हाफ कप इसमें दही डाल दूँगी। दही अपना रूम टेम्परेचर पर ही होना चाहिए। तो अब हम तीनों चीज़ों को मिक्सर की हेल्प से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए अपना क्रीमी बन चुका है बैटर। अब मैं इसमें ये मैदा डाल दूँगी। तो मैदा पहले से ही मैंने छान के रखा है। ये मैंने सवा कप मैदा डाल दिया है। ये one fourth cup milk powder, baking powder और बेकिंग सोडा। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसका एक बैटर तैयार करेंगे। तो इसके अंदर हमें हाफ कप इसमें दूध डालना है। अब हम इसे मिक्सर की हेल्प से इसे अच्छे से चला लेंगे। और इसमें मैंने पूरा भर के वन टीस्पून इसमें कॉर्नफ्लोर डाला है। तो ये देखिए अपना बैटर इस तरह का होना चाहिए, ज़्यादा पतला नहीं, एकदम गाढ़ा होना चाहिए। और ये मैंने पहले से ही इसमें गैस के ऊपर कढ़ाई चढ़ा दी है, जिससे अपनी कढ़ाई एकदम अच्छे से हीट हो जाए। और इसमें मैंने ये ड्राई फ्रूट्स डाल दी है। ड्राई फ्रूट्स आप अपनी मनपसंद भी डाल सकते हैं फ्रेंड्स। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे इस तरह। तो मैंने इसमें अच्छे से मिक्स कर लिया है, ये देखिए। तो सारे ड्राई फ्रूट्स अपने अच्छे से मिक्स हो चुके हैं।
और अब मैंने ये ऑरेंज फ्रूट कलर लिया है, जिससे अपना केक का जो भी बैटर है वो एकदम अच्छा आएगा। ये देखिए, जैसा हमें येलो, थोड़ा सा येलो क्रीमी चाहिए, ये देखिए अपना येलो कलर आ चुका है। अब मैंने एक टिन लिया है, टिन के अंदर मैंने बटर पेपर डाल दिया है। अब इसे हम इसमें सारा बैटर डाल देंगे। तो ये मैंने इसमें सारा बैटर डाल दिया है। अब इसे हम थोड़ा सा टेप कर लेंगे, जिसमें इसकी कोई बबल्स होगी तो वो सारी निकल जाएगी। और इसमें मैं ऊपर से ड्राई फ्रूट चेरी डाल रही हूँ। आप चाहे तो इसमें ड्राई फ्रूट्स, काजू, बादाम जो भी आपको अच्छा लगे वो आप इसके ऊपर डाल सकती हैं। अब हम इसे पैक करके अब इसमें कढ़ाई में रख देंगे। ये देखिए, और इसे हम ऊपर से भी कवर कर देंगे। अब हम इसे लो फ्लेम पे ही पकाना है। तो अपना ये केक बन के एकदम रेडी हो गया है। आप देख सकते हैं फ्रेंड, मैंने इसे 45 से 50 मिनट तक इसे गैस पे लो फ्लेम पे ही रखा है। तो अपना केक बन के रेडी हो गया है। अब मैं आपको प्लेट में ये बताती हूँ। ये देखिए, ये बटर पेपर मैं हटा रही हूँ। तो आप देख सकते हैं अपना केक, आप चाहे तो इसे मीठी ब्रेड भी बोल सकते हैं। ये देखिए, एकदम बन के तैयार हो गई। और जैसे मैं इसको दबा रही हूँ, आप देख सकते हैं कितनी स्पॉन्जी बनी है। ये देखिए, अब मैं आपको इसे काट के बताती हूँ। तो ये देखिए, मैंने इसे काट के बताया आपको। ये हाथ में लिए, ये देखिए कितनी नरम, एकदम नरम स्पॉन्जी बनी है। तो आप घर पे ज़रूर ट्राई करें। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट देना ना भूलें। Thank.